नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel the knowledge buddy में। दोस्तों, BA का कोर्स करने के बाद सभी के मन में यह सवाल आता है, आगे क्या करना चाहिए और कौन सा करियर स्कोप बढ़िया रहेगा। इंडिया में बहुत से लोग ग्रेजुएशन पूरा करने के लिए BA करते हैं, जिसमें तीन साल का समय लगता है। अगर आपने भी BA कर लिया है या फिर BA करने की सोच रहे हो तो हमारे इस वीडियो को ज़रूर देखें। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई सवाल नहीं रहेगा। अगर रहता भी है तो हमें कमेंट करके बताएं, हम रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। आज मैं यह वीडियो उनके लिए बना रहा हूं जिन्होंने BA पूरा कर लिया है या फिर BA करने की सोच रहे हैं। मैं आपको BA के सभी करियर स्कोप के बारे में इस वीडियो में बताऊंगा। आप लोग इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी सही सही मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे YouTube channel the knowledge buddy को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए जानते हैं BA Ke Baad Kya Kare. दोस्तों, जो सबसे पहला कोर्स है जिसे आप BA करने के बाद कर सकते हैं वो है MA। MA यानी कि मास्टर ऑफ आर्ट्स। यह कोर्स BA करने के बाद सबसे अधिक किया जाने वाला पसंदीदा कोर्स है जो बहुत से लोग BA करने के बाद करना पसंद करते हैं। मास्टर ऑफ आर्ट्स एक पोस्ट ग्रेजुएट लेवल डिग्री है जो BA करने के बाद किया जा सकता है। MA वो लोग भी कर सकते हैं जो हायर स्टडीज़ किसी भी सब्जेक्ट में करना चाहते हैं। जितने भी इंडिया के बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ MA कोर्स किसी भी सब्जेक्ट में किया जा सकता है, जिस वजह से MA करना काफ़ी आसान हो गया है। MA डिग्री उन लोगों के लिए बेस्ट कोर्स साबित हो सकती है जो टीचिंग को अपना प्रोफेशन बनाना चाहते हैं। MA कैंडिडेट टीईटी या फिर एनईटी एग्ज़ाम भी दे सकते हैं, जिसमें वो स्कूल या कॉलेज में टीचिंग कर सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे नंबर कोर्स के बारे में जिसे आप BA के बाद कर सकते हैं, वह है B.ed। B.Ed यानी बैचलर ऑफ एजुकेशन। यह दो साल का कोर्स होता है। यह कोर्स भी उनके लिए है जो टीचिंग को अपना प्रोफेशन बनाना चाहते हैं। अगर आप प्राइमरी या हाई स्कूल में पढ़ाना चाहते हो तो B.Ed डिग्री आपके पास होना ज़रूरी है। इस कोर्स को करने के लिए भी BA की डिग्री होना ज़रूरी है। अगर आप सरकारी स्कूल के टीचर बनना चाहते हो तो आपको उससे पहले टीईटी यानी कि टीचर्स एलिजिबिलिटी एग्ज़ाम देना होगा।
अब बात करते हैं तीसरे नंबर कोर्स के बारे में, जिसे आप BA के बाद कर सकते हैं, वो है डिप्लोमा कोर्स। BA करने के बाद आप चाहे तो डिप्लोमा कोर्स भी कर सकते हैं। इससे आपके प्रोफेशनल स्किल को डेवलप होने में मदद मिलेगी। डिप्लोमा करने का एक बहुत बड़ा फ़ायदा यह होता है कि आपको कम समय में किसी भी जॉब के लिए तैयार कर दिया जाता है। अगर हम डिप्लोमा के दूसरे फ़ायदे की बात करें तो यह बहुत से कोर्स आपको ऑफ़र करता है, जैसे कि animation, film making, acting, dancing, painting, management, graphic designing तथा और भी कई सारे कोर्स है जो आप डिप्लोमा में कर सकते हैं। अब बात करते हैं चौथे नंबर कोर्स के बारे में, जिसे आप BA के बाद कर सकते हैं, वो है LLB. अगर आप अपना करियर लीगल फील्ड में बनाना चाहते हो तो LLB आपके लिए ही है। यह कोर्स भी BA करने के बाद किया जा सकता है। BA ग्रेजुएट्स LLB ज्वाइन कर सकते हैं और लॉयर बन सकते हैं। इसके अलावा LLB डिग्री रखने वाले प्राइवेट और गवर्नमेंट एजेंसीज में लीगल एडवाइज़र भी बन सकते हैं। इन सभी ऑप्शंस के अलावा ऐसे लोग जज भी बन सकते हैं, लेकिन इससे पहले उन्हें जुडिशियल सर्विस एग्ज़ाम देना होगा, जो पब्लिक सर्विस कमीशन पूरे देश भर में कंडक्ट करता है। अब बात करते हैं पाँचवें नंबर कोर्स के बारे में, जिसे आप BA के बाद कर सकते हैं, वो है MBA. MBA यानी मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। ये काफ़ी पॉपुलर कोर्स है जिसे आप BA के बाद कर सकते हैं। MBA करने में दो साल का समय लगता है। MBA कोर्स के दौरान छात्रों को बिजनेस से जुड़े समस्याओं को हल करना सिखाया जाता है और बिजनेस मैनेजर के सभी गुण उन्हें सिखाए जाते हैं ताकि वो किसी भी पब्लिक या प्राइवेट सेक्टर के ऑर्गेनाइजेशन को आसानी से हैंडल कर सके। MBA वो लोग भी कर सकते हैं जो एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं और अपना बिजनेस करना चाहते हैं। MBA कोर्स पूरा करने के बाद आपको टॉप लेवल मैनेजमेंट कंपनी में काम मिल सकता है, जहां आपको एक अच्छा पैकेज भी मिलेगा। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आज के समय में MBA कोर्स की मांग बढ़ती जा रही है। आप BA करने के बाद MBA कोर्स को कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इन सभी कोर्स के अलावा दूसरा क्या कर सकते हैं जिससे आप अपना एक अच्छा करियर बना सकते हो। तो नंबर वन, दूसरे कोर्स की तरह BA करने के बाद आपको सरकारी नौकरी मिल सकती है। सीडीएस से लेकर एसएससी सीजीएल तक के एग्ज़ाम आप दे सकते हो अगर आप उनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर खड़े उतरते हो तो। नंबर टू, BA करने के बाद आप चाहे तो बैंक पीओ भी बन सकते हो, बस आपको इसके लिए एक एग्ज़ाम क्रैक करना होगा। नंबर थ्री, आप सभी जानते हो यूपीएससी बहुत से एग्ज़ाम हर साल कंडक्ट कराता है, उनमें से IAS, IPS भी आता है। अगर आप BA कर चुके हो तो आप यूपीएससी एग्ज़ाम दे सकते हो। नंबर फोर, आप में से बहुत से ऐसे लोग भी होंगे जो सोशल सर्विस देकर लोगों की मदद करना चाहते हैं। ऐसे लोग एनजीओ के साथ मिलकर काम कर सकते हैं। नंबर फाइव, अगर कोई मीडिया के फील्ड में जाना चाहता है तो वो जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन का कोर्स कर सकता है BA करने के बाद। दोस्तों देखिए, और भी कई सारे करियर के लिए ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन आप इन सभी में से जिस भी लाइन में अपना करियर स्टार्ट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। बस आपको अपने ऊपर भरोसा रखना है और समय रखना होगा, तभी आपको एक बेहतर करियर मिलेगा। तो इस तरीके से आप BA के बाद कोर्स को चुन सकते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको BA के बाद क्या कोर्स करें इसकी सटीक जानकारी मिल गई होगी। मैंने इस वीडियो में आपको वही बताने की कोशिश की है जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। अगर आपके मन में इस वीडियो से जुड़ी कोई सवाल हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमें आपकी मदद करके आपके सवालों का जवाब देकर काफ़ी खुशी होगी। दोस्तों इस वीडियो को आप अपने दोस्तों को भी शेयर करिए ताकि आपके दोस्तों को भी पता चल सके कि BA कोर्स के बाद क्या करना चाहिए। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, यदि आपको इस वीडियो से मदद मिली है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे YouTube channel the knowledge buddy को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं हमारे चैनल के एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।